Hello students and welcome to my YouTube channel Engineers Stop. और आज हम लोग डिस्कस करेंगे what are acid properties of transaction. Okay, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत पॉपुलर टॉपिक है, जैसे हर बार क्वेश्चन में, चाहे वो कम्पिटिटिव एग्जाम्स हो चाहे वो सेमेस्टर एग्जाम्स हो, हर जगह इसके क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं। So let's talk about acid properties of transaction. ठीक है, most important question from transaction processing system. Okay, तो acid properties हैं कौन कौन सी? तो ये चार प्रॉपर्टीज़, ये एसिड वर्ड है, ये फोर डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ को डिफाइन करता है। A for atomicity, C for consistency, I for isolation and D for durability, right. तो अगर मैं थोड़ा सा एक ब्रीफ ओवरव्यू दूं कि इसको आप डिफाइन कैसे करेंगे, तो उसके लिए देखिए, सबसे पहले एटॉमिसिटी की अगर हम बात करें, ठीक है, तो एटॉमिसिटी कहता है कि या तो आप जैसे कोई ट्रांजैक्शन है, भाई ट्रांजैक्शन में कई सारे कलेक्शन ऑफ ऑपरेशन होते हैं, रीड किया, राइट किया, अपडेट किया, जो भी आपने ऑपरेशन परफॉर्म किए, ठीक है, एक ट्रांजैक्शन में कई सारे ऑपरेशंस हैं। तो एटॉमिसिटी का कहना है कि या तो सारे के सारे ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, ठीक है, और या फिर एक भी परफॉर्म नहीं होगा, ठीक है, आइदर ऑल और नन। ठीक, ये क्या कहता है एटॉमिसिटी। ऐसा नहीं होगा कि ये ट्रांजैक्शन के स्टार्टिंग के तीन ऑपरेशन डन हो गए और बाकी सारे ये फेल हो गए, ऐसा नहीं होगा। या तो सारे के सारे ऑपरेशन इफेक्ट करेंगे या फिर एक भी नहीं। Next one is consistency. इसको सिंपल टर्म्स में कहूँ तो कंसिस्टेंसी का मतलब है कि कोई भी ट्रांजैक्शन परफॉर्म करने के बाद, कोई भी ट्रांजैक्शन होने के बाद जो आपका डेटाबेस है वो भी किस स्टेट में रहना चाहिए, कंसिस्टेंट स्टेट में ही रहना चाहिए, ठीक है। मतलब जब आपका जो ट्रांजैक्शन था इनिशियली कंसिस्टेंट स्टेट में था, ठीक, फिर जब आपने उस पर कोई भी ट्रांजैक्शन अप्लाई किया या कोई ट्रांजैक्शन आया, ट्रांजैक्शन ने अपना ऑपरेशन परफॉर्म किया, उसके बाद भी वो कंसिस्टेंट स्टेट में ही जाना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें आइसोलेशन की, तो आइसोलेशन का मतलब है कि भाई ऑब्वियस सी बात है कि अगर हम transaction processing system की बात कर रहे हैं तो कॉन्करेंट एग्जीक्यूशन ऑफ ट्रांजैक्शन तो होगा ही होगा, ठीक है। अगर जो ट्रांजैक्शंस हैं वो कॉन्करेंटली एग्जीक्यूट कर रहे हैं तो in that case isolated way में वो एग्जीक्यूट होना चाहिए। जैसे T1 और T2 same time पे अपना अपना काम कर रहे हैं, तो T1 ने जो काम किया है उसका इफेक्ट T2 पे नहीं पड़ना चाहिए और T2 ने जो काम किया है उसका इफेक्ट T1 पे नहीं पड़ना चाहिए। ये एक दूसरे से आइसोलेटेड रहने चाहिए। क्या किसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी है इसको हम आगे देखेंगे। बहुत बढ़िया टॉपिक है ये और बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इसको बार बार कह रही हूँ। नेक्स्ट वन is durability, ठीक है। ड्यूरेबिलिटी से क्या मतलब है कि ड्यूरेबिलिटी, एक सेकेंड लिखा रहने देते हैं ना, ड्यूरेबिलिटी से मतलब है, वन सेकेंड, ये ड्यूरेबिलिटी से मतलब है कि जब भी कोई ट्रांजैक्शन कमिट हो जाए, ठीक है, किसी भी ट्रांजैक्शन के कमिट होने के बाद जो भी चेंजेस किसी भी ट्रांजैक्शन ने किए हैं that should be permanent. आपके पास ऐसे मेथड्स हो, ऐसा तरीका हो कि आप जो कमिटेड ट्रांजैक्शन ने जो इम्पैक्ट डाला है आपके डेटाबेस पे वो परमानेंट रहे, वो आपका लॉस नहीं होना चाहिए या वो डेटा आपका गायब नहीं होना चाहिए, किसी भी तरीके से आपका वो डेटाबेस में रिटेन करना चाहिए। तो ड्यूरेबिलिटी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, इसको भूलिएगा नहीं। इसी में अधिकतर आप लोग गलती करते हैं क्योंकि बाकी चीज़ें तो नाम से आइदर ऑल और नन। कंसिस्टेंसी कि पहले अगर कंसिस्टेंट स्टेट में डेटाबेस है तो आप ऑपरेशन के बाद भी कंसिस्टेंट स्टेट में रहे, ठीक है। आइसोलेशन मतलब हर ट्रांजैक्शन इंडिपेंडेंट वे में एग्जीक्यूट हो, एक दूसरे को अफेक्ट ना करे। ड्यूरेबिलिटी, कोई भी ट्रांजैक्शन अगर कमिट कर देता है तो उसके जो चेंजेस हैं डेटाबेस पे वो परमानेंट हो जाने चाहिए, वो लॉस नहीं होने चाहिए। So these are the definitions. In transaction involving two or more discrete piece of information, ठीक है, either all of the pieces are committed, या तो सारे के सारे जो ऑपरेशंस है, पीसेस मतलब किसी भी ऑपरेशन या ट्रांजैक्शन के पीसेस क्या होंगे, उसके ऑपरेशंस, ठीक है, तो या तो सारे के सारे ऑपरेशन परफॉर्म हो या फिर कोई भी नहीं होना चाहिए। This is your atomicity, right. Next one is one second, next one is consistency, right. A transaction either creates a new and valid state of data, ठीक है, कोई भी ट्रांजैक्शन है या तो वो एक नया और वैलिड स्टेट क्रिएट करेगा, and if any failure occurs return all the data to its state before the transaction was started. This is very clear कि कंसिस्टेंसी कह रहा है creates a new and valid state. Valid state means consistent state. कोई भी ट्रांजैक्शन का इफेक्ट जो होगा उसके बाद भी ट्रांजैक्शन आपका जो डेटाबेस है वो कंसिस्टेंट स्टेट में रहे, और अगर वो ट्रांजैक्शन फेल हो जाता है तो प्रीवियस वैलिड या कंसिस्टेंट स्टेट पे आपका जो डेटाबेस है वो सेट हो जाना चाहिए, ठीक है। Isolation, a transaction in process and not yet committed must remain isolated from any other transaction, okay. जो ट्रांजैक्शन आपके अभी प्रोसेसिंग में है, ठीक है, अभी कमिटेड नहीं हुए हैं, वो एक दूसरे से आइसोलेटेड रहना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियसली हम जानते हैं कि कॉन्करेंट एग्जीक्यूशन अगर हो रहा है तो उस केस में जो ट्रांजैक्शन है वो सेम टाइम पे कई सारे ट्रांजैक्शन आपके काम करते रहते हैं। एक सेकेंड, यस, ये रहा हमारा durability, right. Durability, committed data is saved by the system such that even in the event of failure and system restart, the data is available in its correct state. Okay, किसकी बात करी है इस पे ध्यान देने की बात, ऐसा नहीं कि हर एक डेटा जो कमिटेड डेटा है, means data generated by committed transaction is committed data, okay, Is saved by system. आपको इस तरह से उस सिस्टम को सेव करना है कि चाहे आपका सिस्टम रीस्टार्ट हो चाहे फेलियर हो, आप हमेशा से उस डेटा को अचीव कर पाए। Means that data should never be lost. This is your durability, right. Now अब इसको थोड़ा सा डिटेल में देखते हैं। तो एटॉमिसिटी, जैसे हम जानते हैं कि all or nothing property. Okay, a transaction is an indivisible unit that is either performed in its entirely or is not performed at all. It is the responsibility of, very important point, इसको आप ऐड कर सकते हैं अपने नोट्स में कि एटॉमिसिटी को अश्योर करना is responsibility of recovery system. Okay, तो इसमें आपको क्या समझ में आया कि कोई भी एक transaction is indivisible unit, मतलब इसका कि आपके जो ट्रांजैक्शन जिन ऑपरेशंस को मिला के बना हुआ है आप उसको डिवाइड नहीं कर सकते कि ये वाला पोर्शन परफॉर्म हो जाए ये वाला पोर्शन ना हो। Either all or nothing property is called atomicity. और इसको अश्योर करने की जो जिम्मेदारी है वो डेटाबेस ने, DBMS ने किसे दी है, रिकवरी सब सिस्टम को। Okay, next, consistency. A transaction must transform the database from one consistent state to another consistent state. इसी की हम बात कर रहे थे। And it is the responsibility of both. It is responsibility of both. कौन कौन, किसकी जिम्मेदारी है कंसिस्टेंसी को आपके रिटेन करना है, कंसिस्टेंट स्टेट में डेटा को रखना, DBMS and application developers. ठीक है, इन दोनों की जिम्मेदारी है कि वो कंसिस्टेंसी को इंश्योर करें। Okay, the DBMS can ensure the consistency by enforcing all the constraints that have been specified on the database schema, such as integrity and enterprise constraint. Okay, आप जो कंसिस्टेंसी है उसको जितने भी कंस्ट्रेंट है, जो भी आपके इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट है, यूनिक कंस्ट्रेंट या जो भी आपने डेटाबेस पे कंस्ट्रेंट अप्लाई किए हैं उसको इंश्योर करके आप कंसिस्टेंसी को भी इंश्योर कर सकते हैं, कंसिस्टेंसी को भी अचीव कर सकते हैं। और ये जिम्मेदारी किसकी है, DBMS, ये हमारा DBMS जो है और एप्लीकेशन डेवलपर, इनकी जिम्मेदारी है। ठीक है, and however in itself this is insufficient to ensure consistency. ठीक है, इससे भी आप पूरी तरह से नहीं अश्योर कर पाएंगे, इसमें भी बहुत सारी और चीज़ें आ जाती हैं। मतलब सिर्फ ऐसा नहीं कह सकते कि आपके पास जो कंस्ट्रेंट है सिर्फ अगर आप उनको इन्फोर्स कर लेंगे प्रॉपरली तो आप एक कंसिस्टेंट स्टेट में आ जाएंगे। इसके अलावा भी बहुत सी सारी चीज़ें हैं जो इम्पैक्ट करती हैं, right. For example, a transaction that is intended to transfer, one second, to transfer money from one bank account to another, and the programmer makes an error in the transaction logic and debit one account but credits the wrong account, तो इस केस में क्या होगा, डेटाबेस आपका इनकंसिस्टेंट स्टेट में चला जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आते हैं आइसोलेशन। तो आइसोलेशन जैसा आप जानते हैं कि हर एक ट्रांजैक्शन जब तक कमिट नहीं हुआ, मतलब जो भी ट्रांजैक्शन आपके अभी रनिंग स्टेट में है उनके जो चेंजेस हैं वो दूसरे रनिंग ट्रांजैक्शन के को इम्पैक्ट नहीं करना चाहिए। So transaction execute independently of one another, the partial effects of the incomplete transaction should not be visible to other transaction. और ये जिम्मेदारी किसकी है कि ये आइसोलेशन इंश्योर करें? It is responsibility of concurrency control subsystem. Very important, आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि कौन सी ACID property को इंश्योर करना किसकी जिम्मेदारी है, right. Durability, last one, the effect of a successfully completed transaction. अब थोड़ा सा घुमा के कहा जा रहा है, successfully completed means committed transaction, right, are permanently recorded in the database and must not be lost. यही हम बार बार कह रहे हैं कि जो committed transaction के जो results हैं या जो उनने changes perform किए हैं, तो that should never be lost, okay, because of a subsequent failure. मतलब किसी भी failure के थ्रू आपको इसको लॉस नहीं होने देना है। अब आपके पास फेलियर भी कई सारे तरीके के होते हैं, जैसे कौन कौन सा है, एक होता है कैटेस्ट्रॉफिक फेलियर, दूसरा होता है नॉन कैटेस्ट्रॉफिक फेलियर। ठीक है, इसके बारे में हम लोग <clears throat> आगे बात करेंगे। So it is responsibility of the recovery system to ensure the durability. Fine, तो ये हो गया हमारा डिफरेंट ACID properties जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो स्लाइड है मैं इसको कोशिश करूंगी कि डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूं, एक फोल्डर वगैरह बना के, उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। अगर अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया उसको ज्वाइन कर लीजिए, उसमें मैं ये पीपीटी तुरंत शेयर कर दूंगी। ठीक है, thank you guys, thank you for watching, bye bye, take care, keep watching.